हेलो मेरे दोस्तों, मेरे भाइयों, कैसे हो आप लोग। आज की वीडियो में जो आप अपनी स्क्रीन पर Tata Punch देख रहे हैं उसका क्रिएटिव मॉडल है। इसी को वीडियो में आज अपनी कवर करेंगे। सबसे पहले मैं आपको गाड़ी की प्राइसिंग के बारे में बताता हूँ। छः लाख से स्टार्ट होकर दस लाख तक इसका ऑन रोड का प्राइस जाता है।
एकदम मस्कुलर सी देखने के लिए आपको मिल जाते हैं हमारी माइक्रो एसयूवी।
दोनों ही ऑप्शन अवेलेबल हो जाते हैं इस कार के साथ, petrol, CNG, transmission manual, automatic.
Variants इसमें आपको चार मिलेंगे, adventure, Cumulus, pure and creative. ये आप क्रिएटिव देख रहे हो, ऑटोमेटिक ड्यूल टोन कलर, जिसमें आपको ब्लैक कलर के साथ रूफ देखने के लिए मिल जाती है, जिसमें आपको स्मार्ट की, अलॉय व्हील प्रोजेक्टर, हेडलैम्प्स, बड़ी से बड़ी बड़ी सी टच स्क्रीन के साथ देखने को मिलेगी। और बाकी कुछ फीचर इस कार के लिए अपग्रेड किए जा चुके हैं।
फ्रंट प्रोफाइल आप देखोगे तो देखने में काफ़ी मस्कुलर लगती है हमारी माइक्रो एसयूवी कार। इसकी फ्रंट ग्रिल जो इसमें आपको सामने टाटा का लोगो देखने के लिए मिल जाता है, ग्लोसी ब्लैक कलर की फ्रंट ग्रिल के साथ। साइड में क्रोम की एक पूरी बिल्डिंग देख रहे होंगे आप, जो डीआरएल है उस साइड से इस साइड तक एंड टू एंड जाती है। डे टाइम रनिंग लाइट जो प्रॉपर रहेगी, साइड में इंडिकेटर आपको देखने के लिए मिल जाते हैं। हेडलैम्प्स की बात करें तो Top Model में बड़ा सा प्रोजेक्टर हाई बीम के लिए, हैलोजन नीचे देखेंगे तो हाँ फॉग लैम्प्स देखने के लिए मिल जाते हैं। खास चीज़ इसकी लोअर ग्रिल, लोअर ग्रिल अगर आप देखेंगे इसकी तो बिल्कुल पूरी ब्लैक पैटर्न के साथ जो टायर डिज़ाइन के साथ आपको देखने के लिए मिल जाती है। अगर हम ग्राउंड क्लियरेंस की बात करें तो इसमें आपको 187 mm का पूरा ग्राउंड क्लियरेंस देखने के लिए मिल जाएगा।
अंदर से पूरा सेटअप देखेंगे तो आपको ड्यूल टोन में देखने के लिए मिल जाता है। एसी वेंट्स देखेंगे आप तो ब्लू कलर के सराउंडिंग लाइन आपको देखने के लिए मिल जाते हैं। यहाँ टच स्क्रीन और ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन, इसमें सीट्स और आर्म रेस्ट अपग्रेड हुआ है। बाकी इसमें आपको सनरूफ का भी ऑप्शन मिल जाता है वेरिएंट्स के अकॉर्डिंग। ये सीट्स देख लीजिए आप, सीट्स के फैब्रिक्स इस तरीके का आपको देखने के लिए यहाँ पे सब चीज़ें मिल जाती हैं।
इसके बाद इसके options mirror glossy black colour के साथ आपको मिल जाते हैं। सीएनजी में मैनुअल का ऑप्शन मिलता है, इसमें आपको बाकी वेरिएंट्स में आप ऑटोमेटिक का ऑप्शन ले सकते हैं। इसके बाद बात करें अगर अलॉय व्हील की तो इसमें आपको 16 इंचेस के डायमंड कट अलॉय व्हील देखने के लिए मिल जाते हैं। टायर प्रोफाइल में पूरे के पूरे टायर के प्रोफाइल अपोलो के टायर्स रहेंगे और ये आपको ब्लैक कलर प्लेटिंग आपको देखने के लिए मिल जाएगी। एंड टू एंड है जो यहाँ से शुरू से लेकर एंड तक लास्ट बम्पर तक कंटिन्यू रहेगी। अगर भाई साहब अगर भाई साहब हम बात करें डायमेंशन की तो इसमें आपको thirty eight to seven M M की इसमें लेंथ मिल जाती है, one seven forty two M M की width and one six one five M M की इस कार में आपको हाइट देखने की। बाकी अगर भाई साहब अगर हम इसको कंपैरिजन की बात करते हैं, Hyundai Exter से हमारी कार सीधे कंपैरिजन में आती है। डायमेंशन में हमारी कार जो है Tata Punch हमारी Hyundai Exter से ज़्यादा ठीक ठाक ही रहेगी, अच्छे में रहेगी, लुक्स के मामले में बहुत अच्छी रहेगी। ग्लोसी ब्लैक के साथ हमारी पूरी ये रूफ यहाँ पर आपको देखने के मिलेगी। यहाँ पे एंटीना मिल जाएगा मैट ब्लैक ब्लैक के साथ और ये हमारा 37 लीटर कैपेसिटी के साथ फ्यूल कैप यहाँ पे ये मिल जाता है।
पीछे आपको ड्रम ब्रेक्स ही मिलते हैं, आगे आपको डिस्क ब्रेक। अब बात कर लेते हैं ब्लैक प्रोफाइल की। ये हमारे बैक प्रोफाइल की Tata Punch की पूरी बैक प्रोफाइल अगर आप देखेंगे तो देखने में बहुत ही सही मिल जाती है, सही देखने के लिए भी लग रही है भाई। कंपटीशन इसका सीधा Hyundai Exter, Magnite, Renault Kiger से भी हम करा सकते हैं, बट सेफ्टी वाइज बात करें तो नंबर वन हमारी कार रहेगी टाटा। बैक प्रोफाइल पे अगर आप देखेंगे, नज़र मारेंगे तो सामने ही आपको टाटा का लोगो, बैक कैमरा और पंच की बैजिंग, यहाँ पे आपको ये सब चीज़ें मिल जाती हैं। और back light, rear wiper, halogen देखने के लिए इसी में आपको यहाँ पे इंडिकेटर बल्ब भी देखने के लिए मिलता है। नीचे वहीं tyre design, reflector, black out out यहाँ पे पूरा बम्पर, दो यहाँ पर पार्किंग सेंसर, दो रियर सेंसर सेटअप ऐसा रहेगा यहाँ, और ये एग्जॉस्ट पाइप। तो ये हो गई हमारी पूरी बैक प्रोफाइल की बात। अब हम जो आगे बात करने वाले हैं वो हम करेंगे बूट के बारे में। तो बूट के बारे में सारी डिटेल्स दूंगा मैं अब आपको। ये देखिए हमारा इस तरीके का ये आपको बूट यहाँ पे देखने के लिए। तो भाई साहब ऐसा रहेगा हमारा बूट तीन सौ छियासठ यानी थ्री डबल सिक्स लीटर का बहुत ही बड़ा सा स्पेस इस गाड़ी में आपको देखने के लिए मिल जाता है। और ये इसकी पंचर रिपेयर किट, यहाँ बूट लाइट, हुक, हुक यहाँ पे स्टेपनी टायर आपको यहाँ मिलता है। नीचे हमारे अलॉय टायर, जो नीचे का देखिए जो स्टेपनी टायर मैं आपको यहाँ से दिखा रहा हूँ, इसकी जो प्रोफाइल है वो 15 इंचेस रहेगी, 15 इंचेस। बाकी जो टायर की प्रोफाइल है डायमंड कट अलॉय के साथ वो 16 इंच की कंपनी ने दी हुई है। बाकी भाई जो ये सीट्स हैं आपको 100% पूरी फोल्डेबल मिलेगी और फोल्डेबल का ऑप्शन मिलेगा। तो ये बूट स्पेस की, हाँ ऊपर आप देखेंगे तो आपको यहाँ पार्सल ट्रे आपको देखने के लिए मिल जाता है।
सबसे ज़्यादा अच्छी बात भाई साहब हमारी गाड़ी में क्या रहेगी, सबसे ज़्यादा बहुत ही अच्छी बात जो है हमारी गाड़ी की बिल्ड क्वालिटी। बिल्ड क्वालिटी बहुत ही ज़्यादा नंबर वन हमारी गाड़ी की रहने वाली है, जो आपको किसी और अदर ऑप्शन में यहाँ पे टाटा के अलावा नहीं मिलती है।
और यहाँ पर आप देखेंगे तो आपको यहाँ पे ये हमारा सेलिब्रेशन बैच देख। बाकी भाई साहब डोर्स की बात करें तो डोर्स इसके सारे 90 डिग्री तक खुल जाते हैं, पूरे के पूरे 90 डिग्री खुलते हैं। और बात करें अगर हम पूरे डोर की तो यहाँ पे इस तरीके की चीज़ आपको मिल जाएगी। ये रहा हमारा पूरा।
और भाई साहब ऐसा रहेगा हमारा यहाँ पे पूरा डैशबोर्ड का व्यू, सेवन इंच वाली टच स्क्रीन के साथ पूरा डैशबोर्ड का व्यू आपको ऐसे देखने के लिए यहाँ पे मिल जाता है। यहाँ पे आपको रिक्वेस्ट सेंसर देखने के लिए मिल जाते हैं। पूरा का पूरा इस तरीके से खोलेंगे हम, गाड़ी के अंदर चलते हैं और गाड़ी के पूरे अंदर का जो हमारा व्यू रहेगा इस तरीके का आपको यहाँ पे देखने के लिए मिल जाता है। Four power window switches available यहाँ पे मिल जाएंगे। एक्सटर्नल मिरर के साथ यहाँ पे भाई इलेक्ट्रिबल, इलेक्ट्रिबल एडजस्टेबल होते हैं, उसके लिए कंट्रोलर्स आपको यहाँ पे देखने के लिए सारे के सारे आपको यहाँ पे यहाँ पे डोर हैंडल इस तरीके का मिल जाता है। और भाई यहाँ देखेंगे आपको बोतल के लिए स्पेस मिल जाएगा, पानी बोतल रखने के लिए। फैब्रिक्स की सीट आपको देखने के लिए मिल जाती है। अंदर का पूरा का पूरा ऐसा व्यू, ये फैब्रिक्स की सीट आपको इस तरीके कैटेगरी की देखने के लिए मिल जाती है। अच्छी है, हाइट एडजस्टमेंट एंड रिक्लाइनर का ऑप्शन यहाँ पे आपको अच्छे से देखने। तो भाई साहब अंदर बैठने के बाद इस तरीके का आपको देखने के लिए मिल जाता है पूरा का पूरा व्यू। यहाँ पे ब्लू कलर के साथ पूरा यहाँ पे सराउंडिंग, यहाँ पे सब चीज़ें देखने के लिए ऐसी मिल जाती हैं। यहाँ पे रहेगा, यहाँ पे रहेगा इसका इंजन स्टार्ट।
और भाई साहब Top Model देख रहे हो, Top Model में इग्निशन ऑन करने के बाद इसका सेमी डिजिटल मीटर यहाँ पे ऑन हो जाता है। यहाँ पे देखेंगे भाई स्पीडोमीटर 220 तक यहाँ पे सपोर्ट करता है, आरपीएम मीटर मिल जाएगा। और अगर आप बीच में थोड़ा सा फोकस करेंगे तो यहाँ पे आपको फ्यूल की सारी डिटेल्स आपको यहाँ पे मिल जाएंगी कि कौन कौन सी चीज़ें आपकी यहाँ पे ओपन है और नहीं है। आरपीएम मीटर यहाँ पे आप अच्छी तरह देख सकते हैं। सेमी डिजिटल मीटर पूरा फुल्ली यहाँ पे मिल जाता है आपको देखने के लिए भाई साहब। अब बात कर लेते हैं भाई साहब थोड़ी सी हम स्टीयरिंग व्हील की। यहाँ पूरा का पूरा लेदर फिनिश के साथ आपको यहाँ मिल जाता है। बीच में एक बड़ा सा टाटा का लोगो देखने के लिए मिल जाता है, एमआईडी, और यहाँ पे क्रूज कंट्रोल्स के ऑप्शंस यहाँ पे सारे मिल जाते हैं, या टेलीफोन इंस्ट्रूमेंट सारे के सारे इंस्ट्रूमेंट यहाँ पे आपको देखने के लिए मिल जाएंगे। अब थोड़ा सा इसके हम भाई साहब एडजस्टमेंट की बात कर लेते हैं। यहाँ पे स्टीयरिंग आपका पूरा यहाँ पे टिल्ट एडजस्टमेंट यहाँ पे इस तरीके का मिल जाए। अगर हम भाई साहब यहाँ पे देखते तो यहाँ पे पूरे के पूरे ऑटोमेटिक वेपन्स के कंट्रोल्स यहाँ पे रेन सेंसर्स के यहाँ पे सारे। बाकी अब थोड़ी सी बात करेंगे भाई साहब हम थोड़े डैशबोर्ड के। यहाँ पे सेवन इंचेस के आपको डिस्प्ले यहाँ पे देखने के लिए टच स्क्रीन मिल जाती है। कनेक्टिंग की बात करें तो इसमें भाई साहब आपका टच एप्पल कार प्ले के जैसी सारी सुविधाएं इसमें जानकारियाँ सब चीज़ें आप मिल सकती हैं, मिल जाती हैं। और भाई इसमें जो रियर का पार्किंग सेंसर का आप व्यू देखना चाहें तो इसमें इस तरीके का मिल जाती है। और यहाँ पे मैं आपको बता देता हूँ फोर स्पीकर्स दो ट्विटर्स के साथ यहाँ पे आपको ये मिल जाए। और भी बहुत सारे फीचर्स आप इसमें ऐड कर सकते हैं। और अगर हम भाई साहब यहाँ पे एसी वेंट्स की बात करें तो यहाँ पे black colour surrounding blue colour की फिनिशिंग यहाँ पे आप देख सकते हैं। और भाई साहब पूरा नीचे के नीचे यहाँ देखेंगे आप ऑटोमेटिक क्लाइमेट कंट्रोल यहाँ पे देखने के लिए मिल जाता है। और भाई साहब इसका कंट्रोल ना आपको यहाँ की जगह यहाँ पे भी देखने के लिए मिल जाएगा। अगर आप यहाँ से कंट्रोल करना चाहें तो यहाँ से भी। यहाँ पर देखेंगे भाई साहब आप यहाँ पे टाइप ई और टाइप सी का यहाँ पे कनेक्टिविटी यहाँ पे दोनों के लिए मिल जाती है। और इसके बराबर में ही यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे बारह वोल्ट का चार्जिंग सॉकेट यहाँ पे आपको देखने के लिए मिल जाता है। थोड़ा बहुत सामान रखने के लिए छोटा सा स्पेस। और भाई साहब ये रहेगा हमारा automatic transmission glossy black colour finish के साथ। ट्रांसमिशन आपका बेस को छोड़ के ऊपर के जो भी वेरिएंट्स होंगे उसमें आपको ऑटोमेटिक ऑप्शन देखने के लिए मिल जाएगा। यहाँ पे बहुत ही अच्छे तरीके से आप देख सकते हैं भाई हमारी वीडियो यहाँ पे देख लिए आर एन ए, यहाँ पे भाई रिवर्स न्यूट्रल और ए ड्राइव का यहाँ पे डी का नीचे लिख रहा है। और यहाँ पे आपका हैंड ब्रेक, यहाँ छोटा मोटा दो ग्लास होल्डर और यहाँ पे यूएसबी का पोर्ट चार्जर यहाँ पे आपको देखने। तो ये देख लिया भाई साहब आपने अंदर का पूरा डैशबोर्ड का एरिया। अगर हम देख बात करें भाई बोनट की इंजन की तो भाई साहब हम यहाँ बोनट खोल देते हैं। इंजन की स्पेसिफिकेशन के बारे में थोड़ी सी बात तो इसमें भाई साहब आपको मिलता है 1.2 लीटर का रेवेट्रॉन पावरफुल पेट्रोल इंजन, इस जो कि आपको 86 bhp की पावर 113 mm का टॉर्क निकाल के देगा। और अगर मैं माइलेज की बात करूँ तो भाई साहब इसको इसमें आपको 18 से 19 तक का माइलेज मिल जाता है। सीएनजी पे अगर आप ऑप्शन को चूज़ करते हैं, सीएनजी पे जाते हैं, थोड़ा सा आपको एवरेज ज़्यादा मिल जाएगा, मगर थोड़ी सी पावर सीएनजी की वजह से थोड़ा सा कम इंजन में मिल जाएगा। तो अब भाई साहब पहले हम बोनट को बंद कर लेते हैं। बोनट को बंद करने के अब बात कर लेते हैं भाई साहब हम थोड़ी सी इसके प्राइसिंग की। जो आप अपने स्क्रीन पे Tata Punch का ये वाला वेरिएंट देख रहे हैं क्रिएटिव, तो ये आपका ड्यूल टोन क्रिएटिव टॉप, तो ये वाले वेरिएंट की कीमत भाई साहब नौ लाख नब्बे हज़ार रुपये से आपको ये स्टार्ट हो। ये तो हो गई भाई साहब हमारी वीडियो की बात। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लग रही है तो प्लीज़ लाइक से सब्सक्राइब जरूर करना। हमारे चैनल पर नए हैं तो भाई साहब बिना सब्सक्राइब किए नहीं जाना हमारे चैनल को। मैं ऐसी वीडियो आपके लिए आगे भी बहुत।